Hello students, today we are going to continue our chapter data handling, that is chapter 3 of class 7. इसके पहले के वीडियो में हम लोग ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा देख चुके हैं कि ऑर्गेनाइजेशन क्यों ज़रूरी है। आज का हम लोगों का टॉपिक है representative values. You might be aware of the term average and would have come across statements involving the term average in your day to day life. अब देखिए एवरेज कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होता है। Isha spends on an average of about 5 hours daily for her studies. The average temperature at this time of the year is about 40 degree Celsius. तो गर्मी का मौसम चल रहा है, तो नॉर्थ इंडिया के ज़्यादातर भागों में 40 डिग्री के आसपास तापमान रहता है। The average age of pupils in my class is 12 years. The average attendance of students in a school during its final examination was 98%. Many more of such statements could be there. Think about the statements given above. Do you think that the child in the first statement studies exactly for 5 hours daily? देखिए लिखा हुआ है कि ईशा एवरेज एवरेज के तौर पर 5 आवर्स डेली पढ़ती है। तो यह ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए कि हम लोग एक हफ्ते का पता लगा रहे हैं कि एक हफ्ते में 7 दिनों में उसने एवरेज तौर पर कितना पढ़ा, कितने घंटे डेली पढ़ा। तो हम लोग अगर कहते हैं कि 5 घंटे डेली वो पढ़ती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हर दिन 5 घंटे ही पढ़ेगी। कभी ऐसा हो सकता है कि वो 5 से कम पढ़े, कभी ऐसा भी हो सकता है कि उसे ज़्यादा होमवर्क मिला हो तो 5 घंटे से ज़्यादा पढ़ाई में लगाए। लेकिन यूजुअली होता क्या है कि वो 5 के आसपास ही रहता है, कभी 4 हुआ, कभी 4.5, कभी 5.5, 6, इस तरह से। तो हम लोग कहते हैं कि एवरेज 5 आवर्स डेली वो पढ़ाई में बिताती है। The average temperature at this time of the year is about 40 degree Celsius. अब इसका मतलब ये नहीं कि हर दिन गर्मियों के मौसम में हर दिन 40 डिग्री ही रहेगा। आप अपने मोबाइल में देख सकते हैं, कभी वो 38 होता है, कभी 37 होता है, कभी 42 हो जाता है, यानी कि 40 के आसपास के जो वैल्यूज हैं वो रहते हैं। The average age of pupils in my class is 12 years. Same है, आपके क्लास में बहुत सारे बच्चे 12 साल पूरा कर चुके हैं, कुछ ने नहीं किया होगा, कुछ 13 के भी होंगे, लेकिन एवरेज तौर पर वो 12 के आसपास ही सारे बच्चे हैं। Then what do these statements tell you? By average, we understand that Isha usually studies for 5 hours. यानी कि जो मैंने अभी भी समझाया वही। तो इनसे हमें क्या मालूम चलता है, क्या समझ में आता है? We realize that average is a number that represents or shows the central tendency. Central tendency of a group of observations or data. Central tendency क्या होता है? मान लीजिए मैंने कुछ वैल्यूज यहाँ पे लिख दी है, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, forty two. तो अब ये जो वैल्यूज हैं ये किस नंबर के आसपास रह रहे हैं? फोर्टी को अगर लेते हैं तो या तो फोर्टी से कम रह रहे हैं या फोर्टी से ज़्यादा, पर बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है, फोर्टी के आसपास के ही वैल्यूज हैं। इसी को बोलते हैं central tendency. Tendency of a set of values to gather around the middle. Forty मान लीजिए अगर बीच में है तो इस डेटा की टेंडेंसी क्या है कि ये फोर्टी के आसपास ही रह रहा है, यानी कि फोर्टी के आसपास सारे गैदर कर रहे हैं। इसी टेंडेंसी को बोलते हैं central tendency. To gather around यानी कि जमा होना, मिडिल वैल्यू बीच के वैल्यू के आसपास जमा होना, उसी के आसपास उसी के जैसी वैल्यूज होना, इसी को बोलते हैं सेंट्रल टेंडेंसी। अब सेंट्रल टेंडेंसी के तीन मेजर्स हैं जो आप यहाँ पे पढ़ेंगे। पहला है अरिथमेटिक मीन। मीन क्या होता है? The most common representative value of a group of data is the arithmetic mean और the mean. To understand this in a better way, let us look at the following example. Two vessels contain 20 liters and 60 liters of milk respectively. What is the amount that each vessel would have if both share the milk equally? When we ask this question, we are seeking the arithmetic mean. यानी कि दोनों बर्तनों में अगर बराबर बराबर बांट देंगे तो एक बर्तन में कितना आएगा? In the above case, the average or the arithmetic mean would be total milk by number of vessels. दो वेसल्स हैं, हाँ चाहिए कि बराबर बराबर करने पे कितना आएगा, तो क्या करेंगे, दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे, कितना आएगा फोर्टी लीटर, यानी कि एक में फोर्टी दूसरे में भी फोर्टी, और टोटल कितना आएगा, टोटल वो एट्टी ही रहेगा। Thus each vessels would have 40 liters of milk. The average or arithmetic mean or simply mean is defined as follows. Mean is equal to sum of all observations by number of observations. जितने भी ऑब्जर्वेशंस हैं, जितने भी डेटा वैल्यूज हैं, उनको ऐड करके उनका नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने थे, यानी कि यहाँ पे देखिए टोटल वैल्यू कितना है मिल्क का, टोटल क्वांटिटी कितना है forty litre, sorry eighty litre, और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन की बर्तन कितने हैं यहाँ पे दो, दो से डिवाइड किया। Now Ashish studies for four hours, five hours and three hours respectively on three consecutive days. How many hours does he study daily on an average? अब यहाँ पे एवरेज निकालना है, एक दिन से चार घंटे पढ़ा, फिर पाँच, फिर तीन घंटे।
तो the average study time of Ashish would be total number of study hours by number of days for which he studies. Total कितने घंटे पढ़ाई किया उसने? Four plus five plus three. और कितने दिन थे? तीन दिन। तो कितना आया मीन यहाँ पे? Four hours per day, on an average four hours per day. A batsman scored the following number of runs in six innings. कितने रन उसने स्कोर किए हैं? Thirty six, thirty five, fifty, forty six, sixty, fifty five. आप लोग क्रिकेट देखते ही होंगे, तो किसी कोई बल्लेबाज कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है या देखने के लिए यह देखा जाता है कि अगर एक टूर्नामेंट में पाँच मैच हुए हैं, यहाँ पे छः हैं, मान लेते हैं छः मैच हुए हैं, तो ऑन एन एवरेज उसने हर मैच में कितने रन बनाए, यह देखने के लिए कि वो कितना अच्छा प्लेयर है। तो टोटल रन कितने हैं पे? टू एटी टू ऐड करने से। To find the mean we find the sum of all the observations and divide it by the number of observations. Therefore, in this case, mean is equal to 282 by 6, that is 47. यानी कि on an average he scores 47 runs. Now, how would you find the average of your study hours for the whole week? अब आप देखिए कि एक वीक में आप हर दिन कितने घंटे पढ़ते हैं, उसका एवरेज निकालिए। Okay, now consider the data in the above examples and think on the following. Is the mean bigger than each of the observations? Is it smaller than each observation? अब देखिए, मान लीजिए यहाँ पे मीन आया है फोर्टी सेवन, तो इस वैल्यू से अगर इसको कंपेयर करते हैं तो आप देखेंगे कि कुछ वैल्यू से तो यह छोटा है, सॉरी कुछ वैल्यू से तो यह बड़ा है, यानी कि थर्टी सिक्स और थर्टी फाइव से ये बड़ा है, फोर्टी सिक्स से भी बड़ा है। तीन वैल्यू ऐसे हैं जिससे ये बड़ा है और बाकी के तीन जो हैं फिफ्टी, सिक्सटी और फिफ्टी फाइव, उससे ये छोटा है। You will find that the mean lies in between the greatest and the smallest observations. यह सबसे छोटे और सबसे बड़े ऑब्जर्वेशन के बीच में ही लाई करेगा। इन पार्टिकुलर मान लीजिए अगर दो ही वैल्यूज हैं, the mean of two numbers will always lie between the two numbers. यानी फाइव और इलेवन का मीन अगर लेते हैं तो वो एट आता है, which lies between five and eleven, जो फाइव से बड़ा है इलेवन से छोटा है, दोनों के बीच में है। Okay, now range. The difference between the highest and the lowest observation gives us an idea of the spread of the observations. Range कितना है उस डेटा का। This can be found by subtracting the lowest observation from the highest observation. Recall the result, the range of the observation. Look at the following example. The ages in years of 10 teachers of a school are Thirty two, forty one, twenty eight, fifty four, thirty five, twenty six, twenty three, thirty three, thirty eight और forty. What is the age of the oldest teacher and that of the youngest teacher? तो इसके लिए पहले आपको क्या करना है, आप ही की सुविधा के लिए पहले इसको असेंडिंग ऑर्डर में यानी कि बढ़ते हुए क्रम में अरेंज कर लेते हैं। छोटे से स्टार्ट करते हैं फिर बड़े की तरफ जाते हैं। उससे क्या होगा, आपको बड़े आराम से पता चलेगा कि ओल्डेस्ट टीचर कौन है। Fifty four, fifty four years is the oldest teacher's age and the age of the youngest teacher is सबसे छोटा वाला ट्वेंटी थ्री ईयर। अब रेंज जानना है यानी कि कितने साल से लेकर कितने साल के रेंज में ये सारे टीचर्स का एज आता है। अब देखिए यहाँ कोई दस साल का तो है नहीं, तो हमने पता करना है रेंज, तो रेंज होगा fifty four minus twenty three, thirty one years. Over the span of thirty one years इनका एज होता है। Mean age of the teachers, सबको प्लस करके कितने टीचर्स हैं, दस हैं तो दस से डिवाइड करेंगे, यानी कि thirty five years is the mean age. Okay, in the next video we will see exercise three point one.